तो यहाँ पर मैट्रिक के स्टूडेंट के लिए यानी कि मैट्रिक जो 2022 में इस बार यानी कि जो एग्ज़ाम देकर सभी स्टूडेंट पास कर चुके हैं उन सभी के यहाँ पर ऑब्जेक्टिव का आंसर की जारी हो चुका है। तो आंसर शीट जारी हो चुका है उन सभी का ऑब्जेक्टिव, जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था उन सभी का ऑल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जारी हो चुका है उसका आंसर देखने के लिए। तो मैं इसमें आपको सारा प्रोसेस बताऊंगा कि आपको आंसर कैसे चेक करना है ऑब्जेक्टिव वाला, जो मैट्रिक इस बार 2022 में पास किए हैं उन सभी स्टूडेंट्स। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं हमेशा इस तरह का अपडेट, नया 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 अपडेट जो भी आता है मैं देते रहता हूँ। तो पहले आप क्या करिए, चैनल सब्सक्राइब तब तक कर लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको एक लिंक प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। यहाँ पर आप आएंगे रिजल्ट भारत डॉट कॉम, इस तरह से आप सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, जैसा कि आपको यहाँ पर पेज ओपन हो जा रहा है इस तरह से। और ओपन होने के बाद आपको सबसे नीचे आना है, यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर देखिए इस तरह से पेज ओपन होगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है कि सबसे आपको नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे, यहाँ पर एक लिखा हुआ है आंसर शीट, जैसा कि मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। यहाँ पर जैसा कि आपको दिखाया जा रहा है कि यहाँ पर लिखा हुआ है एक B S E B Bihar board class ten answer key objective या ऑब्जेक्शन। तो ऑब्जेक्शन के लिए यहाँ पर क्या किया कि यहाँ पर इसको क्या करना है, ओपन कर लेना है। वैसे लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका डायरेक्ट डाल दूंगा, जो आप इस वाले लिंक पर डायरेक्ट चले आएंगे। तो यहाँ पर आने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको क्या दिखा है, डाउनलोड 10th answer key raise objection, साथ में ऑब्जेक्शन भी यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशन आया था, नोटिफिकेशन के ये दिया गया था कि आज नोटिफिकेशन जारी करने के लिए। तो यहाँ पर क्या करेंगे, आपको ये क्लिक here का सेक्शन है, इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको पेज कुछ ऐसा ओपन होगा और इस तरह से पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, तो आपको पेज ऐसा ओपन होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर माध्यमिक परीक्षा लिखा हुआ है, इसको आपको कुछ नहीं करना है। आपको करना है यहाँ पर रोल नंबर, सॉरी यहाँ पर रोल कोड डालना है इस वाले पेज में। और यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर रोल नंबर लिखा हुआ इस वाले पेज में आपको रोल नंबर यहाँ पर डाल लेना है। इसके बाद यहाँ पर जो आपका एडमिट कार्ड पर डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर आपको टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पर सर्च वाले सेक्शन पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं आपको एक डिटेल फिल करके शो कर देता हूँ। तो जैसा कि मैं यहाँ पर आ, क्या किया हूँ कि यहाँ पर आ, मैंने यहाँ पर रोल कोड डाल लिया हूँ और इसके बाद यहाँ पर रोल नंबर, इसके बाद यहाँ पर जन्म तिथि, इसके बाद यहाँ पर सर्च का सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा और यहाँ पर अपना जो भी डिटेल था आपका, जैसे कि आप जिस स्कूल का आप स्टूडेंट रहे हैं उस स्कूल का नाम यहाँ पर दिखाएगा। इसके बाद यहाँ पर रोल कोड और रोल नंबर दिखाएगा, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, इसके बाद स्टूडेंट का नाम यहाँ पर दिखाएगा, इसके बाद उसके पिताजी का नाम दिखाएगा, इसके बाद यहाँ पर माताजी का नाम दिखाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको सभी डिटेल दिखाएगा, आपको कौन सा लैंग्वेज है, कौन कौन कैसे चेक करना है। तो चलिए मैं आपको बारी बारी से समझा देता हूँ। आप यहाँ पर वीडियो को स्किप करके बिना स्किप किए हुए देखिएगा, क्योंकि जब तक आप डिटेल पूरी तरह से नहीं देख पाएंगे तो आपको यहाँ पर समझ में नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर सभी सब्जेक्ट अलग अलग है, अलग अलग तरह से यहाँ पर बताया गया है। मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा इसमें। यहाँ पर ऑब्जेक्शन भी इसमें कर सकते हैं, साथ में आंसर शीट भी देख सकते हैं। देखिए ऑब्जेक्शन करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर तो डिटेल ऊपर में सभी जो यहाँ पर दिखाया गया है डिटेल, ये तो आपका डिटेल सबका पहले से दिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, जिनको ऑब्जेक्शन करना होगा तो ऑब्जेक्शन करने के लिए पहले आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर आएंगे, और इस वाले बॉक्स में आपको पूरा एड्रेस फिल करना होगा, इसमें टाइप आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पर ईमेल आईडी डाल लेना होगा, यहाँ पर आपको सब्जेक्ट, यहाँ पर क्वेश्चन सेट और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर और यहाँ पर त्रुटि प्रकार, यानी जो भी गलत हुआ है उसको यहाँ पर आपको टाइप करके दे देना है कि आपको ये आंसर होना चाहिए थे और ये गलत है। और यहाँ पर आपको देखिए, मैं आपको सिलेक्ट करके यहाँ पर शो कर देता हूँ कैसे कैसे करना होगा। यहाँ पर छात्र या छात्रा है, अपने अनुसार यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो छात्र या छात्रा रहने देंगे। और इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल लेंगे, जिनको ऑब्जेक्शन करना होगा उनके लिए है ये। और यहाँ पर सब्जेक्ट का नाम चुन लेंगे, जो भी आपका सब्जेक्ट में जैसे मान लीजिए गलत है वो सब्जेक्ट चुनेंगे। जैसे मेरा यहाँ पर मैथ में मान लीजिए गलत है तो यहाँ पर मैं मैथ लेकर चलूँगा। मैं यहाँ पर आपको डेमो दिखा रहा हूँ कि इस तरह से आपको करना होगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन सेट नंबर, जो भी आपका सेट नंबर, जैसे मान लीजिए ए सेट नंबर हुआ था, सेट नंबर यहाँ पर ए सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद सेट नंबर ए में कौन सा क्वेश्चन नंबर, जैसे मान लीजिए पाँच नंबर क्वेश्चन है तो मेरा पाँच नंबर ऐसे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद एरर में आपको क्या करना है कि उत्तर गलत है या सवाल गलत है, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है अपने अनुसार। जैसे मान लीजिए उत्तर गलत है तो यहाँ पर उत्तर सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका सवाल अब लग रहा है कि आपका सवाल गलत है तो यहाँ पर सवाल लिखेंगे। और इसके बाद यहाँ पर सवाल का जो भी आपको सवाल गलत है उसको यहाँ पर डिटेल देंगे कि आपको ये सवाल में जैसे मान लीजिए जो भी क्वेश्चन जो था वो अगर गलत है तो यहाँ पर आपको टाइप करना है कि पहले से जो क्वेश्चन दिया हो वो टाइप करेंगे और जो सही आंसर होगा वो सही वाला नीचे टाइप करेंगे कि ये सही इस तरह से होना चाहिए था। तो इस तरह से टाइप करने के बाद यहाँ पर सेव वाला सेक्शन है, यहाँ पर क्लिक करके आपको पेमेंट करना होगा। तो मैं आपको यहाँ पर यहाँ पर इतना डिटेल दिखा दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं आपको डेमो इसको दिखा रहा हूँ। मैं इसमें केवल आपको आंसर शीट चेक करने के लिए मैं दिखा रहा हूँ कि आंसर शीट कैसे चेक कर लेना है। साथ ही साथ मैं यहाँ पर देखिए आंसर शीट चेक करने के लिए क्या क्या दिया गया है, यहाँ पर आंसर शीट फर्स्ट सीटिंग का है और यहाँ पर जिनका सेकेंड सीटिंग होगा यहाँ पर सेकेंड सीटिंग दिया गया है। अब अपने अनुसार यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा सब्जेक्ट को, कौन सा सब्जेक्ट है। तो जैसे मान लीजिए मेरा फर्स्ट सीटिंग है तो यहाँ पर फर्स्ट सीटिंग वाला मैं आएंगे। इसके बाद मैं मान लीजिए साइंस का देखना चाहता हूँ तो यहाँ पर साइंस वाला पर क्लिक करेंगे और साइंस वाला पर क्लिक करने के बाद पेज आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको सभी डिटेल दिया गया है क्वेश्चन का। जैसे यहाँ पर set number A B C D E F लेकर जे तक आपको क्वेश्चन नंबर दिया गया है, रोल नंबर और डेट दिया गया है। यहाँ पर सही डिटेल आप पूरी तरह से मिला सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। मन में किसी भी तरह का सवाल है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।